आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे आपके लिए December 2023 के एग्जामिनेशन फॉर्म के बारे में। तो आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप इस वीडियो को इसलिए पूरा ज़रूर देखें और अंत तक देखें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए। तो अब सीधा वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो आप इसे इस समय स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये December 2023 का आपके लिए टर्म एंड एग्जामिनेशन फॉर्म है। आप जानते हैं कि इग्नू के अंदर साल में दो बार एग्जाम होते हैं, एक जून एग्जाम होता है और एक December एग्जाम होता है। तो December एग्जाम के लिए अभी आप अपने असाइनमेंट्स को सबमिट कर रहे होंगे, जिसकी जो सबमिशन की लास्ट डेट है वो 31 अक्टूबर 2023 है। और आपके लिए अगर आप एग्ज़ाम देना चाहते हैं December का, जो कि 1 December से लेकर आपके 5 जनवरी 2024 तक चलेंगे, तो उनके लिए एग्जामिनेशन फॉर्म अगर विदाउट लेट फीस यानी कि बिना किसी लेट फीस के भरना है तो उसकी लास्ट डेट 15 अक्टूबर 2023 शाम के 6 बजे तक है। आज 15 अक्टूबर 2023 है, यानी कि आज शाम के 6 बजे तक ही आपके पास मौका है अगर आप विदाउट लेट फीस अपना जो एग्जामिनेशन फॉर्म है वो भरना चाहते हैं। मैंने एग्जामिनेशन फॉर्म जब रिलीज़ हुआ था उस समय कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में आपको जानकारी दी थी कि अगर आपको वो एग्जामिनेशन सेंटर चाहिए जो कि आप चाहते हैं तो ज़रूरी है कि आप जल्दी से जल्दी अपना एग्जामिनेशन फॉर्म भर दें, क्योंकि इग्नू के अंदर इस तरीके से होता है कि आपका फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व के हिसाब से आपके एग्जामिनेशन सेंटर दिए जाते हैं। अगर एग्जामिनेशन सेंटर कोई है जिसमें 500 बच्चे बैठ सकते हैं तो जैसे ही 500 बच्चे उस एग्जामिनेशन सेंटर को चूज़ कर लेंगे पहले, उसके बाद उस एग्जामिनेशन सेंटर के तो बाद कोई और एग्जामिनेशन सेंटर स्टूडेंट्स को दिया जाएगा। तो इसलिए ज़रूरी है कि आप जल्दी से जल्दी अपना एग्जामिनेशन फॉर्म भर दें। आज 15 अक्टूबर 2023 लास्ट डेट है एग्जामिनेशन फॉर्म की विदाउट लेट फीस, लेकिन हो सकता है कि आपको 5 से 6 दिन का और मौका मिल जाए अपना जो एग्जामिनेशन फॉर्म है उसको भरने के लिए, क्योंकि जो 15 अक्टूबर लास्ट डेट इस समय बताई गई है उसको हो सकता है कि 20 अक्टूबर तक कर दिया जाए कि आप विदाउट लेट फीस अपना एग्जामिनेशन फॉर्म भर पाएँ। अभी जून 2023 के जो स्टूडेंट हैं उनका भी कंप्लीट रिजल्ट नहीं आया है, तो उनको भी थोड़ा सा और मौका हो सकता है कि इग्नू की तरफ से दिया जाए कि उनके पास एक चांस रहे कि वो अपना जून 2023 का theory exam result को चेक करने के बाद अपना एग्जामिनेशन फॉर्म भर पाएँ। वैसे इस एग्जामिनेशन फॉर्म में पहले ही ये जानकारी दी गई थी कि अगर आपका ऐसा कोई सब्जेक्ट है जिसका रिजल्ट अभी तक नहीं आया है तो आप अपना एग्जामिनेशन फॉर्म भर दीजिए December 2023 का। अगर आपका बाद में जो जून 2023 का रिजल्ट आता है उसमें अगर आप पास हो गए हैं तो आप एग्ज़ाम मत देना December का, और अगर आप जून 2023 के एग्ज़ाम में फेल हो गए तो December 2023 का आप एग्ज़ाम दे पाएंगे।
अगर हम इसमें बात करें कि आपके, आप कब तक अपना एग्जामिनेशन फॉर्म भर सकते हैं, तो यहाँ पर जो जानकारी दी गई है वो 10 नवंबर 2023 दी गई है, यानी कि 10 नवंबर 2023 तक आप अपना एग्जामिनेशन फॉर्म भर सकते हैं, लेकिन लेट फीस उसके लिए ग्यारह सौ रुपये तक की हो जाएगी और आपको 10 नवंबर के बाद और मौका नहीं दिया जाएगा अपना एग्जामिनेशन फॉर्म भरने के लिए, क्योंकि आप जानते हैं कि उसके बाद फिर हॉल टिकट भी रिलीज़ करना है और admit card रिलीज़ करना है और उसके बाद फिर पहली December से तो एग्ज़ाम ही शुरू हो जाएंगे। तो इसलिए ज़रूरी है कि 10 नवंबर से पहले अगर आप एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो अपना एग्जामिनेशन फॉर्म भर लें। 10 नवंबर तक आपका जो FINAL DATESHEET है वो भी रिलीज़ कर दिया जाएगा। अभी जो डेट शीट रिलीज़ की गई है वो लास्ट डेट DATESHEET आपकी 9 अक्टूबर को रिलीज़ की गई थी, जो कि एक टेंटेटिव डेट शीट थी। आपकी FINAL DATESHEET हो सकता है अक्टूबर के एंड तक रिलीज़ कर दी जाए, उसके बाद आपका हॉल टिकट आ जाएगा और उसके बाद फिर आपके एग्ज़ाम शुरू हो जाएंगे। तो आज आप जल्दी से जल्दी अपना एग्जामिनेशन फॉर्म भर लीजिए December 2023 का, अगर आप चाहते हैं December का एग्ज़ाम देना। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए।